Subscribe करें मेरे YouTube चैनल को, साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी उपायों के वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन। दोस्तों, पिछले काफ़ी समय से आप लोगों की ये डिमांड आ रही थी कि आप लोगों को शनि का वार्षिक Rashifal, शनि का क्या प्रभाव आपकी राशि पर रहेगा साल 2021 में, ये उपलब्ध कराया जाए। हर साल मैं आप लोगों को उपलब्ध कराता था, इस बार जो है समय के अभाव के चलते मैं आपको उपलब्ध नहीं करा पाया। तो बहुत सारे दर्शकों की ईमेल के थ्रू, WatsApp के थ्रू ये क्वेरी आ रही थी कि आपने अभी तक उपलब्ध नहीं कराया, हम लोगों को उपलब्ध कराइए, आपकी बातों पर हमें ज़्यादा विश्वास होता है। तो आज हम लोग चर्चा करेंगे कि आपकी राशि के अनुसार साल 2021 में शनि देवता का क्या प्रभाव रहेगा, जिन लोगों की साढ़े साती ढैया है उनके लिए क्या प्रभाव रहेगा, और इसके साथ साथ आपको क्या उपाय करना चाहिए, हर राशि के लिए क्या उपाय करना है वो भी बताऊंगा। और सामान्य रूप से हर व्यक्ति जो एक सामान्य शनि का उपाय है जो कोई भी राशि का व्यक्ति कर सकता है उसके बारे में भी हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। तो हम लोग आज जानने वाले हैं कि शनि का वार्षिक Rashifal राशि के अनुसार क्या कहता है। सूर्यपुत्र शनिदेव को कर्मफलदाता या न्याय का देवता माना जाता है, लेकिन शनि ग्रह के संबंध में अनेक भ्रांतियां होने के साथ ही इसे मारक, अशुभ और दुख कारक ग्रह माना जाता है। वहीं पश्चिमी ज्योतिष में भी इसे दुख देने वाला ग्रह माना गया है। लेकिन अगर शास्त्रों की बात करें तो शास्त्रों के अनुसार शनि उतना अशुभ और मारक नहीं होता जितना उसे माना गया है। दरअसल शनि की कृपा हो तो व्यक्ति के सभी बिगड़े काम बनने लग जाते हैं और हर काम में उस जातक को सफलता मिलती है। वहीं अगर शनि देवता की बुरी दृष्टि पड़ जाए तो व्यक्ति के बने बनाए काम भी बिगड़ने लगते हैं। वहीं शनि का गोचर जो है, saturn ट्रांजिट जो है, शनि की साढ़े साती और शनि की महादशा से जीवन में बड़े बड़े परिवर्तन होते हैं। शनि ही एकमात्र मोक्ष देने वाला ग्रह है। सत्य तो यह है कि शनि देवता प्रकृति में संतुलन उत्पन्न करते हैं, संतुलन पैदा करते हैं और हर प्राणी के साथ उचित न्याय करते हैं। जो लोग अनुचित विषमता और अस्वाभाविक समता को आश्रय देते हैं, शनि केवल उन्हीं को दंडित यानी प्रताड़ित करते हैं। अनुराधा नक्षत्र के आ, का स्वामी जो है वो शनिदेव को बताया गया, इसलिए वह शत्रु नहीं मित्र हैं। कोरोना के संक्रमण काल में बीते साल 2020 में लोग बहुत परेशान रहे और 2021 को लेकर के लोगों को काफी आशाएं हैं, लोग बहुत आशान्वित हैं। खास बात यह है कि साल 2021 में शनि देवता जो हैं अपनी राशि नहीं बदलेंगे, वो पूरे साल अपनी स्वराशि यानी मकर राशि में ही विराजमान रहेंगे।
इस साल राशि की जगह शनि का केवल नक्षत्र परिवर्तन होगा। साल के शुरुआत में शनि उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में होंगे, जिसका स्वामी सूर्य माना जाता है, और इसके बाद 22 जनवरी को श्रवण नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे, जिसके बाद इस साल शनि देवता का उत्तराषाढ़ा और श्रवण नक्षत्रों में ही गोचर होगा। साल 2021 में शनि नक्षत्र परिवर्तन के आधार पर जातकों को फल देंगे। इस दौरान मुख्य रूप से तीन राशि वालों को बहुत संभल करके रहना होगा। तो आइए जानते हैं कि 2021 में किन राशियों पर शनि देवता मेहरबान होंगे और किन लोगों को बहुत संभल करके चलने की आवश्यकता होगी। अब बात करेंगे सिंह राशि की कि सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए शनि के गोचर का क्या प्रभाव मिलेगा साल 2021 में। शनि के गोचर का सबसे ज्यादा प्रभाव सिंह राशि के जातक लोगों की स्वास्थ्य पर पड़ने वाला है, जिसके कारण इन्हें बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। इस साल आपको अपने विरोधियों पर दबाव बनाने में सफलता मिलेगी। वहीं प्रतियोगी परीक्षा में हिस्सा लेने वाले लोगों को बहुत अच्छी सफलता मिलने के योग भी दिखते हैं। अगर आप बैंक से किसी भी तरीके का कोई लोन लेना चाहते हैं और आपने अप्लाई कर रखा है, उसके लिए आवेदन दे रखा है, तो इस गोचर के चलते उसमें आपको सफलता मिल जाए, इस ट्रांजिट के दौरान आपका लोन सैंक्शन हो जाए, ऐसे योग आपको आपके लिए बनते हैं। हालांकि प्रेम जीवन के लिए ये गोचर अच्छा नहीं कहा जा सकता, पार्टनर से किसी बात पर तकरार हो सकती है। इस साल आपके खर्चे भी बहुत ज़्यादा बढ़े हुए होंगे। साथ ही साथ विदेश यात्रा का प्रबल योग भी आपके लिए बनता है। कोर्ट कचहरी में अगर कोई वाद विवाद चल रहा है, कोई मामला चल रहा है, तो उसमें सफलता आपको मिल जाए और इसके अलावा आमदनी की तुलना में खर्चे ज़्यादा हों, ऐसी स्थिति शनि देवता आपके लिए लेकर के आएंगे। अब बात करते हैं कि शनि देवता के लिए क्या उपाय करें सिंह राशि वाले जातक की, जिससे पूरे साल भर उनको अच्छा अच्छा परिणाम मिले, जो कहीं भी हानि की स्थिति है उससे आप बच जाएं। तो इससे बचने के लिए आपको करना यह है कि शनिवार के दिन अपने सहकर्मियों को कोई छोटा सा तोहफा, गिफ्ट, कुछ भेंट उपहार दें, या फिर शनिवार को जब आप ऑफिस जा रहे हो या अपने दुकान पे अपने काम पे जा रहे हो तो साथ में कुछ मिठाई लेते जाइए, अपने सहकर्मियों को साथ में मिठाई बांट करके खिलाइए। तो कुछ एक उपहार की तरह भी ये हो गया, सबका मुंह मीठा भी हो गया, तो सब आपसे खुश रहेंगे, प्रसन्न रहेंगे। तो किसी भी तरीके का दोष जो शनि देवता का बन रहा है उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। तो दोस्तों ये तो बात रही शनि देवता के प्रभाव की। हम लोगों ने जाना कि आपकी राशि के अनुसार शनि देवता का क्या प्रभाव रहने वाला है और आपको अपनी राशि के अनुसार क्या उपाय करना चाहिए। अब मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहा हूं जो परिवार का कोई भी सदस्य, किसी भी राशि का व्यक्ति हो, वो शनि देवता के इन उपायों को करेगा तो उसको फायदा बहुत अच्छा मिलेगा।
ये उपाय किसी भी शनिवार को किए जा सकते हैं, किसी भी अमावस्या को किए जा सकते हैं, किसी भी शनि अमावस्या, सोमवती अमावस्या, भौमवती अमावस्या को किए जा सकते हैं, या जब भी शनि जयंती आती है शनि जयंती पर कर सकते हैं। तो कहने का तात्पर्य है, कहने का मतलब यह है कि शनि देवता से संबंधित किसी भी विशेष तिथि में, चाहे वो शनिवार ही क्यों ना हो, आप कभी भी इस उपाय को करेंगे, कोई भी राशि वाला जातक करेगा तो उसको लाभ अवश्य मिलेगा। तो अगर कोई भी व्यक्ति शनि देवता की कृपा प्राप्त करना चाहता है तो ये छोटे-छोटे उपाय अपने जीवन में जरूर करे। इन उपायों से शनि देवता निश्चित ही प्रसन्न होते हैं और आपको मनोवांछित फल अवश्य प्रदान करते हैं। तो क्या है ये उपाय, आइए समझ लेते हैं। कम से कम 9 शनिवार गरीब लोगों को भोजन कराएं और भोजन में शनि देव के प्रिय भोज्य सामग्री आपको जरूर रखनी चाहिए। तो शनि देवता की प्रिय भोज्य सामग्री क्या है? सबसे पहली चीज कि जो भी भोजन बना हो वो सरसों के तेल में बना हो। शनि देवता को हम लोग सरसों का तेल चढ़ाते हैं और चावल और उड़द का कोई एक उसमें पद, भोग जो है, पदार्थ जो है जरूर होना चाहिए। तो आप चावल और उड़द की खिचड़ी भी मिक्स करके बना सकते हैं। उड़द की दाल का बड़ा जो है वो सरसों के तेल में बड़ा हो, एक आइटम दही बड़ा हो सकता है और दाल चावल रोटी सब्जी वगैरह आप जो करना चाहें वो कर सकते हैं। लेकिन उड़द और चावल से बना हुआ सामान ज़रूर हो। काले तिल का कुछ मिष्ठान वगैरह, तिल गुड़ वगैरह आप उसमें ज़रूर इंक्लूड कर सकते हैं। तो जो शनिदेव से संबंधित सामग्रियां हैं उनका आप प्रयोग ज़रूर करिए। घर के नौकर, धोबी, ड्राइवर आदि से अच्छा व्यवहार रखें, क्योंकि शनि गरीबों का प्रतिनिधित्व करते हैं। गरीबों को खुश रखने पर शनि देवता की कृपा आपको स्वतः ही प्राप्त होती है। शनि देवता स्वतः आपसे खुश रहते हैं। प्रति शनिवार शनि देवता के निमित्त व्रत और उपवास करके शनि देवता का पूजन करेंगे तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। नियमित रूप से प्रति शनिवार शनिदेव के लिए विशेष पूजा अर्चना अवश्य आपको करनी चाहिए। शुभ मुहूर्त देख करके शनि कवच आप धारण कर सकते हैं और अगर धारण न कर रहे हो तो उनको आप जो है अपने पूजा स्थान में रख करके पूजा करिए। और ये जो उपाय मैं आपको बता रहा हूँ, ये उपाय खासतौर पर उन लोग को तो ज़रूर करना चाहिए जिनकी कुंडली में शनि देवता की स्थिति बहुत अशुभ बन रही है और जिनकी कुंडली में साढ़े साती और ढैया की स्थिति है, जिनकी कुंडली में अशुभ शनि की महादशा या अंतर्दशा है, उनको ये उपाय जरूर करना चाहिए। उनका कल्याण इन उपायों से निश्चित हो जाता है। सात मुखी रुद्राक्ष धारण करना, जिसकी साढ़े साती ढैया चल रही है या अशुभ शनि की महादशा अंतर्दशा है, उनको बहुत अच्छा लाभ देता है। इसी के साथ साथ प्रति शनिवार आपके खाने में तिल से बनी हुई सामग्री का प्रयोग जरूर किया जाना चाहिए। तो अपने भोजन में शनिवार को काले तिल का प्रयोग आप जरूर करेंगे या तिल के तेल का प्रयोग कर सकते हैं। शनि का रत्न नीलम धारण कर सकते हैं, लेकिन नीलम धारण करने से पहले किसी योग्य ज्योतिषी को कुंडली दिखा करके तब कोई निर्णय करना चाहिए।
shani संबंधी दान या उपहार बिल्कुल भी आपको ग्रहण नहीं करना चाहिए। तो कोई भी मेटल की चीज़ें, धातु की चीज़ें, इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह, आपको चमड़े की चीज़ें किसी से उपहार में, गिफ्ट में नहीं लेना चाहिए जिनका shani खराब होता है। <clears throat> प्रतिदिन हनुमान जी की विशेष पूजा अर्चना करें। हनुमान जी के भक्तों पर shani देवता का कोई भी बुरा प्रभाव नहीं पड़ता। तो नियम से हनुमान चालीसा, बजरंग बाण और हनुमान अष्टक अगर ये पाठ आप करते हैं, तीनों एक एक पाठ करते हैं, तो आपको फायदा इसका बहुत अच्छा मिलता है। <clears throat> प्रतिदिन या हर शनिवार अपने इष्ट देवता को काले या नीले रंग के फूलों को चढ़ा करके उनको समर्पित करके आपको अपने इष्ट देवता की पूजा आराधना करनी चाहिए। शनैश्चरी अमावस्या पर किसी भी तीर्थ महत्व वाली, किसी धार्मिक महत्व वाली नदी में, कुंड में, सरोवर में स्नान करके shani देवता के निमित्त दान पुण्य जरूर करना चाहिए। पुरुष पर स्त्री और स्त्री पर पुरुष का साथ तुरंत छोड़ दे, अन्यथा shani देवता और क्रूर हो जाएंगे और आपको उसके बहुत बुरे परिणाम जीवन में भुगतने पड़ेंगे। सारे अधार्मिक कार्य आपको छोड़ देने चाहिए। अगर ऐसा आप करते हैं shani देवता की दशा में, तब फिर समझ लीजिए कि आप कहीं भी रहें shani देवता आपको बख्शने वाले नहीं हैं। खाली पेट नाश्ते से पूर्व काली मिर्च और गुड़ या फिर बताशे के साथ काली मिर्च चबा करके खाने से shani का दोष जो है वह समाप्त होता है। भोजन करते समय नमक कम होने पर काला नमक तथा मिर्च कम होने पर काली मिर्च का प्रयोग करेंगे तो इससे shani का अशुभ प्रभाव समाप्त होता है। भोजन के उपरांत आपको लौंग खाना चाहिए। शनिवार और मंगलवार को क्रोध करने से, घर में कलह क्लेश, लड़ाई झगड़ा करने से बचना चाहिए। भोजन करते समय मौन रह करके, बिना बात किए मौन रह करके भोजन करना shani देवता की कृपा दिलाता है। और ये तो प्रैक्टिकल जीवन में होना भी चाहिए, लोगों का नियम होना चाहिए। हमारे शास्त्रों में भी कहा गया कि भोजन करते समय बात मत करिए, खाना सरकने वगैरह उस तरीके की दिक्कत होने की संभावना उसमें ज़्यादा रहती है। <clears throat> यदि संभव हो तो प्रत्येक शनिवार को सोते समय शरीर व नाखूनों पर हल्का सा तेल मालिश करके सोना चाहिए। मांस, मदिरा, मछली इत्यादि और इसके अलावा नशीली चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए जिनकी shani की साढ़े साती ढैया चल रही है या जिनकी अशुभ shani की महादशा अंतर्दशा चल रही है। घर की महिला जातक के साथ सहानुभूति बरतें, उनका आदर सत्कार करें, उनका आशीर्वाद लें, उनके साथ स्नेहपूर्ण व्यवहार करें, क्योंकि जिस घर में गृहलक्ष्मी सताई जाती है, गृहलक्ष्मी रोती है, उस घर से shani देवता की सुख शांति व समृद्धि जो है वो रूठ करके चली जाती है, shani देवता की क्रूरता की वजह से। महिला जातक के माध्यम से shani प्रधान व्यक्ति का भाग्य उदित होता है।
गुड़ व चने से बनी वस्तु भोग लगा करके अधिक से अधिक लोगों को बांटना चाहिए। खासतौर पर शनिवार के दिन ये उपाय आप जरूर करें या shani देवता से संबंधित किसी भी तिथि में ये उपाय आप कर सकते हैं। उड़द की दाल के बड़े या उड़द की दाल चावल की खिचड़ी बांटनी चाहिए। प्रत्येक शनिवार को लोहे की कटोरी में तेल भर करके अपना चेहरा देख करके दरिद्र को दान कर देना चाहिए और अगर दरिद्र न मिले तो उसमें रुई की बत्ती लगा करके पीपल के वृक्ष के नीचे उसको रख करके जला देना चाहिए। दीपक बना करके उसको जला दीजिए। <clears throat> प्रत्येक shani अमावस्या को अपने वजन का दशांश सरसों का तेल से shani देवता का अभिषेक करना चाहिए। shani मृत्युंजय स्त्रोत, दशरथ कृत shani स्त्रोत, shani भार्या स्त्रोत का 40 दिन तक लगातार शनिवार से आरंभ करके अगर आप नियमित पाठ करते हैं तो आपको बहुत अच्छा उसका परिणाम मिलता है। काले घोड़े की नाल अथवा नाव की कील से बना छल्ला अभिमंत्रित करके धारण करने से shani के दुष्प्रभावों से आपको मुक्ति मिलती है। जिस जातक के परिवार में, घर में, रिश्तेदारी में, पड़ोस में कन्या भ्रूण हत्या होती है, वहां shani का कोप बहुत भयंकर होता है और जातक प्रयास करके भी इससे अगर रोकता है कि कोई भ्रूण हत्या न करे, कोई कन्या को न मारे, तो shani महाराज उससे अत्यंत प्रसन्न होते हैं। तो कहने का तात्पर्य यह है कि कन्या भ्रूण हत्या जैसे पाप को रोकने के लिए जो व्यक्ति प्रयास करता है, shani देवता की कृपा उसे अवश्य मिलती है और जो काम, जो व्यक्ति ऐसा काम करता है, फिर shani देवता की कृपा उसे जीवन में कभी नहीं मिल सकती। shani देवता उसे नाना प्रकार से कष्ट देते हैं। कपूर को नारियल के तेल में डाल करके सिर में लगाना चाहिए। भोजन में उड़द की दाल का अत्यधिक सेवन करना चाहिए। झूठ, कपट, मक्कारी, धोखे से बचना चाहिए। रहने के स्थान पर अंधेरा, सूनापन व खंडहर की स्थिति न होने दें, इससे shani का प्रभाव और ज़्यादा बढ़ता है। शनिवार को काले तिल एक चुटकी और दो बूंद सरसों का तिल, सरसों का तेल या फिर तिल का तेल पानी में डाल करके आपको स्नान करना चाहिए। स्नान से पूर्व सरसों या तिल के तेल से हल्की सी शरीर पर मालिश भी कर लेनी चाहिए। ये बहुत अच्छा उपाय होता है shani दोषों से मुक्ति पाने के लिए। shani मंदिर में काले चने, कच्चा कोयला, काली हल्दी, काले तिल, काले कंबल और तेल का, सरसों के तेल का दान करना चाहिए शनिवार के दिन या फिर shani से संबंधित किसी भी शुभ तिथि में। मैंने बार बार बताया कि शनिवार का दिन, अमावस्या का दिन, सोमवती अमावस्या का दिन, भौमवती अमावस्या का दिन, shani जयंती की तिथि, ये सारी बहुत महत्वपूर्ण तिथि है। इन तिथियों में आप ये काम कर सकते हैं। shani मंदिर में जाकर के कम से कम ग्यारह परिक्रमा और दंडवत प्रणाम shani देवता को करना चाहिए। सोलह शनिवार सूर्यास्त के समय एक पानी वाला नारियल, पांच बादाम और कुछ दक्षिणा shani मंदिर में आपको समर्पित करनी चाहिए। shani मंदिर से shani रक्षा कवच या काला धागा हाथ में बांधने के लिए अवश्य लाएं और शनिवार को उसको धारण करें।
shani देवता के शुभ फल प्राप्ति के लिए दक्षिण दिशा में अपना सिर करके, सिरहाना दक्षिण की तरफ करके सोना चाहिए और पूर्व दिशा की ओर मुख करके अपने सारे शुभ कार्य करें और अपने घर के देवालय में shani देवता का एक आसन बिछा करके shani देवता का ध्यान उस पर आप करें तो आपको बहुत अच्छा उसका लाभ मिलता है। प्रत्येक शुभ कार्य से पूर्व कार्य बाधा निवारण के लिए प्रार्थना करके हनुमान जी और shani देवता के नाम से आपको नारियल तोड़ना चाहिए, ये बहुत ही शुभ माना जाता है। प्रत्येक शनिवार को रात में सोते समय आंखों में काजल या सूरमा लगाएं और शनिवार को आ, काला कपड़ा आप अगर आप पहनते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। महिलाओं से अपने भाग्य उदय के लिए सहयोग, समर्थन व मार्गदर्शन प्राप्त करें तो आपको निश्चित ही प्रगति मिलेगी। अपनों से बड़ी उम, अपनी से बड़ी उम्र वाले व्यक्ति को सहयोग करना चाहिए, उनसे आप सहयोग प्राप्त करें, उनसे मार्गदर्शन भी लें और अपने से छोटी जाति के निर्बल व्यक्ति की आपको आ, मदद करनी चाहिए। जो निर्बल है, जो असहाय है, अशक्त है, उसकी सहायता ज़रूर करें, गरीब की, निर्बल व्यक्ति की, तो आपके लिए ज़्यादा उत्तम रहेगा। ऐसे लोगों की सहायता पर shani देवता की कृपा आपको बहुत आसानी से मिलती है। <clears throat> प्रति माह की अमावस्या आने से पूर्व अपने घर व व्यापार स्थल की साफ सफाई, धुलाई अवश्य करें और सरसों के तेल का दीपक वहां पर जरूर जलाएं। shani अमावस्या, shani जयंती या फिर शनिवार को अगर आपसे हो सके तो shani मंदिर में नंगे पैर जाना चाहिए। घर बनाते समय काली टाइल, काले मार्बल या काले रंग की कुछ वस्तु का प्रयोग आपको कुछ स्थान पर जरूर करना चाहिए। ये सारे उपाय shani देवता को प्रसन्न करने वाले हैं और बहुत आसानी से ये उपाय किए जा सकते हैं। इनमें कोई बहुत आ, मुश्किल, बहुत कठिन उपाय या कोई बहुत बड़े खर्च वाला कोई उपाय नहीं है। इन प्रयोगों से आप अपने ऊपर shani देवता की कृपा को निश्चित कर पाएंगे। अगर ये उपाय आप करते हैं तो shani देवता की कृपा आपको अवश्य मिलेगी। और जो भी अशुभ परिस्थिति है, कठिन समय जिन लोगों का चल रहा है, जिनकी अशुभ shani की महादशा, अंतर्दशा है, जिनकी shani की ढैया साढ़े साती है, उनको इन उपायों से काफ़ी हद तक फायदा मिलेगा। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको मेरे YouTube चैनल से प्राप्त होती हैं वो निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। जय जय श्री शनिदेव। मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना।
आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।